राजधानी में 128 वे अम्बेडगर जयनती धूमधाम से बनाई गई वहीं अम्बेडगर सरकिल पर मुखे मंत्री अशोग घेलोत ने बाबा साहिब की मूर्थी पर पुश्प चड़ा कर उन्हें याद किया इसके बाद मुखे मंत्री अशोग घेलोत अपने आवास पर पत्रकार से मुखातिब हुए उन्होंने साथ ही कहा कि बाबा साहिब का संदेश था कि शिक्षित बनो, संगठित बनो और आगे बढ़ो आज भी मैं समझता हूँ कि जो समाज पिछड़े हुए हैं चाहिए कोई गरीब आद में कोई किसी जादी धर्मका हो और जिसको जरूरत है कि आगे बढ़ने की जिसके समाज को जिसके परिवार को उसके लिए बाबा साहब मेट करगा वो संदेश कि कैसे आप सिक्षित बनो उस पो जोड़ देने का सकते हैं बिना सिक्षा के जिन्दगी में अंधेरा है यह मेरा मानना है इतले हमारी गॉवर्मेंट ने भी पिछली भार आपको मालूम है कि पानी बचाओ सबको पढ़ाओ पानी बचाओ बिडली बचाओ सबको पढ़ाओ नारा दियात हम लोगों ने